Logical Hindu YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज तक आपने घोड़ों का मेला, बैलों का मेला, यहाँ तक कि सांपों के मेले के बारे में भी सुना होगा। लेकिन बिहार और झारखंड में कुछ ऐसी जगहें भी हैं जहाँ भूतों का मेला लगता है। भले ही आज के वैज्ञानिक युग में इन बातों को कई लोग नकार रहे हों, लेकिन झारखंड के पलामू जिले के हैदरनगर में, बिहार के कैमूर जिले के हरसु ब्रह्म स्थान पर और औरंगाबाद के महुआ धाम स्थान पर भूतों के मेले में सैकड़ों लोग नवरात्र के मौके पर भूत प्रेत की बाधा से निजात पाने के लिए पहुँचते हैं। यही कारण है कि लोगों ने इन स्थानों पर चैत्र और शारदीय नवरात्र को लगने वाले मेले को bhoot mela नाम दे दिया है। नवरात्र के मौके पर अंधविश्वास संग आस्था का बाजार सज जाता है और भूत भगाने का खेल चलता रहता है। ऐसे तो साल भर इन स्थानों पर श्रद्धालु आते ही रहते हैं, लेकिन नवरात्र के मौके पर प्रेत बाधा से मुक्ति की आस लिए प्रतिदिन यहाँ उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के लोग पहुँचते ही रहते हैं। हैदरनगर स्थित देवी माँ के मंदिर में करीब दो किलोमीटर की परिधि में लगने वाले इस मेले में भूत प्रेत की बाधा से मुक्ति दिलाने में लगे ओझाओं की माने तो प्रेत बाधा से पीड़ित व्यक्तियों के शरीर से भूत उतार दिया जाता है और मंदिर से कुछ दूरी पर स्थित एक पीपल के पेड़ से कील के सहारे उसे बाँध दिया जाता है। यहाँ के पुजारियों का कहना है कि माँ की शक्ति और कृपा के सहारे ही यहाँ के ओझा प्रेत आत्माओं से पीड़ित लोगों को प्रेत बाधा से मुक्ति दिला पाते हैं। आज लोग विज्ञान की बात भले ही कर लें, लेकिन लोगों को यहाँ आने से फायदा तो मिल ही रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तभी तो माँ के दरबार में लगातार साल भर लोगों की भीड़ उमड़ी ही रहती है। खाली मैदान में महिलाएँ सुमृति या कह लो माँ का गीत गाती रहती हैं, तो कई महिलाओं को ओझा बाल पकड़कर उनके शरीर से प्रेत बाधा की मुक्ति का प्रयास भी करते रहते हैं। कई महिलाएँ झूम रही होती हैं तो कई भाग रही होती हैं, जिन्हें ओझा पकड़कर बिठाए हुए होते हैं। इस दौरान कई पीड़ित लोग तरह-तरह की बातें भी स्वीकार करते हैं। कोई खुद को किसी गांव का भूत बताता है तो कोई स्वयं को किसी अन्य गांव का प्रेत बताता है। बस यहाँ यही सब चलता रहता है।
वहाँ के एक पुजारी त्यागी जी का कहना है कि शाम होते ही माँ के पट बंद हो जाते हैं, जिस कारण भूत खिलाने का काम भी ओझाओं द्वारा बंद कर दिया जाता है। मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।